श्री शिवाय नमस्त अभ्याम सोमवार के दिन भगवाण शिव और माता लक्षमी को समरपित होता है धन की प्राप्ति किसे नहीं होती, लेकिन धन प्राप्ति में पित्र दोष भी रुकावट बन जाते हैं कहीं बार ऐसे पित्रदोश होते हैं जिनका प्रवाव हमारी तरक्की और धन पर पड़ता है यदि आप उन पित्रदोशों को सोमवार के दिन किये गए उपायों से समाप्त कर देंगे तो आपके जीवन में माता लक्षमे का भी आगमन होगा और आपके पित्रदोश की रुकावटें भी दूर हो जाएंगी तो आईए जानते हैं धन प्राप्ति के लिए क्या है उपाय जो कि सोमवार के दिन आपको करना है सोमवार के शाम को काले तिल और कच्चे चावल दो चीज की जरुवत पड़ेगी काले तिल और कच्चे चावल आप 21-21 दाने दोनों के लेले 21 दाने काले तिल के और 21 दाने कच्चे चावल के चावल, सेंगा होना चाहिए, तुटा-फुटा, कटा-फिटा ना होना जाहिए इस बात का ध्यान रखें, दोनों को मिला लें, किसी भी शिवलिंग पर आप उन्हें समर्पित करें ध्यान रहे, यहां कारसोमवार के दिन शाम को प्रदोश काल के समय होना चाहिए किसी भी शिवलिंग पर आप इसे समर्पित करें, घर के शिवलिंग पर भी आप समर्पित कर सकते हैं ऐसा करने से आपके पित्र दोश कम हो जाएंगे, आपके पित्र आपसे प्रसन होंगे और आपके धन सम्मंदी कोई भी रुकावट आ रही है आपके कारे में कोई भी बादा आ रही है तो वह भी रुक जाएगी अगर आप ऐसा उपाए पित्र पक्ष के 16 रादों के दिन करते हैं तो और भी ज़्यादा उत्तम बाना जाता है हमारे पित्र हम से संतुष्ट होते हैं और वे हमें आश्रिवात देते हैं जिससे हमारे धन धाने में कोई कमी नहीं छोड़ते तो दोस्तों ऐसे ही कई उपाए हैं जो हमने पूझने श्री पंडित प्रदीप जी मिस्रा दोरा बताये हैं अगर आप लोग हमारे चेनल पर नए हैं तो चेनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचाईएगा ताकि उन्हें भी इन उपायों की जानकरी प्राप्त हो श्री शिवाय नमस्तुव्यम